तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि कैसे जो है आप google map पे से कोई भी address को या कोई भी जगह को जो है रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे पहली बार आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों बहुत बार ऐसा होता है कि हम जहाँ पे भी रह रहे हैं या हमारा जो भी शॉप या जो भी हमारा address है वो google map में हम जो है दे के रखते हैं, लेकिन कई कारणों से जो है वो address वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है। हो सकता है कि वो कहीं और चला गया हो या वो हमेशा के लिए जो है परमानेंटली वो जगह जो है बंद हो गया। तो कैसे जो है आप google map से उस address को मिटा सकते हैं, हटा सकते हैं, यही मैं आज के इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। सो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में जो है google map ओपन करना है। google map ओपन करने से पहले एक चीज़ कंफर्म कर लीजिए कि आपका जो google map है वो अपडेटेड वर्जन है। अगर अपडेट नहीं है तो आप इसे जो अपने फ़ोन के प्ले स्टोर में आके सबसे पहले अपडेट कर लेंगे। सो यहाँ से चलिए हम google map अपने फ़ोन में जो है ओपन करते हैं। google map ओपन करने के बाद एक बार स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करके नीचे की तरफ और अपना जो लोकेशन है वो लोकेशन भी आप जो है सबसे पहले ओपन करेंगे। सो यहाँ से जो है हमने लोकेशन ऑन कर लिया है। तो सबसे पहले आपको जो है अपना एरिया चूज करना है, मतलब कि वो जगह चूज करना है जिसको आप रिमूव करना चाहते हैं। तो इसके लिए सबसे आसान होगा कि आप इसे जो है map के व्यू में नहीं देखिए, इसे जो है सैटेलाइट व्यू में देखेंगे तो आपको जो है थोड़ा सा आसानी होगा वो जगह चूज करने में, वो स्थान चूज करने में। तो सैटेलाइट के लिए आपको यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन मिलता है, इस पर क्लिक कीजिएगा और map टाइप में आपको दूसरा नंबर पे देखिए यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा सैटेलाइट का। तो आपका जो सैटेलाइट है वो ओपन हो चुका है। आप यहाँ से जो है वो जगह आप चूज करेंगे या वो स्टोर चूज करेंगे जिसको रिमूव करना चाहते हैं। जैसे कि हम मान के चलिए इसे जूम करेंगे और भी एरिया यहाँ पे आपको आ जाता है। तो आप यहाँ से जो है सबसे पहले वो चीज़ यहाँ पे सर्च करेंगे। जैसे मान के चलिए हम जो है इस मेडिकल स्टोर को जो है रिमूव करना चाहते हैं, मान के चलिए जो है अब यहाँ एग्जिस्ट नहीं करता है। तो सबसे पहले आप इस पर क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे देखिए इनका सारा इन्फॉर्मेशन आएगा। तो थोड़ा सा स्क्रीन को ऊपर की तरफ स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो एक ऑप्शन आएगा, देखिए सजेस्ट एंड एडिट का ऑप्शन आपको मिलेगा, पेंसिल का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है, एक तो है कि चेंज नेम या अदर डिटेल, जैसे कि इसका नेम, लोकेशन, सर्विस आवर, ये जो है अलग से अलग टाइम में जो है चेंज हो चुका है इसका सर्विस आवर, या इसका नाम आप चेंज कर दिए, या ये जो है इस जगह से हट के कहीं और चला गया। तो ये सारा डिटेल जो है आप पहले वाले में जाएंगे और दूसरे वाले में क्लोज या रिमूव, मतलब कि ये जो है परमानेंटली रूप से बंद हो चुका है, ये एग्जिस्ट नहीं करता है, या तो ये जो जगह है वो डुप्लीकेट है। तो यहाँ से अगर आपको हटाना है तो क्लोज या रिमूव में आपको सेलेक्ट करना होगा। यहाँ से चलिए हम क्लोज या रिमूव में हम सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद आपको जो है यहाँ से एक रीजन सेलेक्ट करना होता है कि ये जो जगह है वो आप क्यों यहाँ से रिमूव करने के लिए बोल रहे हैं या हटाने के लिए। तो इसमें से आप कोई एक रीजन चूज कर लेंगे कि ये जो है टेम्प्रोरी क्लोज है या परमानेंटली क्लोज है या ये एग्जिस्ट ही नहीं करता है उस जगह पे, या जो है ये डुप्लीकेट, उस हिसाब से अपना जो है सबसे पहले इसे जो है एक रीजन सेलेक्ट करेंगे। जैसे मान के चलिए हम यहाँ पे लिखते हैं टेम्प्रोरी क्लोज या हम परमानेंटली जो भी है, चलिए हम परमानेंटली क्लोज कर देते हैं। और उसके बाद अगर इसमें आप किसी भी तरह का फ़ोटो ऐड करना चाहते हैं जिससे कि google को आसानी हो इसे ढूंढने में, तो वो जो है आप ऐड फ़ोटो पे आके वो फ़ोटो अपना सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद यहाँ से आपको सबमिट का ऑप्शन दिखेगा नीचे, तो देखिए यहाँ से आप सबमिट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा आप वेट कीजिए, आपने जो भी इन्फॉर्मेशन दिया है वो रिव्यू के लिए चला गया। अब क्या करेगा, google का जो भी टीम है वो इस रिव्यू को चेक करेगा और भी बंदे का रिव्यू मिलाएगा। अगर रियलिटी में ये जगह वहाँ पे एग्जिस्ट नहीं है, आपके द्वारा दिया गया सारा डिटेल अगर रियलिटी में मैच करता है, तो google जो है इस address को google map से हटा देगा और नेक्स्ट जो है आप वहाँ से कभी भी आएंगे google map पे वो जगह देखेंगे तो वो जो है वहाँ पे नहीं दिखेगा। सो इस तरीके से सबसे पहले आपको अप्लाई करना होता है, उसके बाद आपको google का जो टीम है वो रिव्यू करेगा, देन ही आपका जो address है वो यहाँ से हटेगा अगर आपने सारा इन्फॉर्मेशन सही दिया है तो। सो ये था एक फुल वीडियो जिसमें आपने सीखा कि कैसे जो है हम google map से कोई भी address को रिमूव कर सकते हैं। कहीं भी कोई डाउट है comment करके पूछ सकते हैं। ऐसी वीडियो के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।